हाय फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे channel Vijeta's dream kitchen hashtag स्वाद से दिल तक में। तो चलिए फ्रेंड्स, आज मैं बनाती हूँ very tasty and healthy kheer. ये है winter special Bengal famous kheer, Bengal famous payesh. Bengal में खीर को पायश बोलते हैं। तो आपने बहुत तरह की खीर पहले लाइफ में खाई होगी, बट अगर आपने एक बार बंगाल की ये फेमस वाली पायश चख ली तो इसका टेस्ट आप कभी भी नहीं भूलोगे। तो ये रेसिपी आप ज़रूर फॉलो करना और ज़रूर ट्राई करना। तो चलिए अब मैं इसे बनाना स्टार्ट करती हूँ। एक बोल में तीन टेबलस्पून गोविंद भोग चावल ले लिए। अगर गोविंद भोग चावल नहीं है तो कोई और चावल भी आप यूज़ कर सकते हो, बट गोविंद भोग चावल की खीर बेस्ट बनती है। चावल को भिगो के एक घंटे के लिए छोड़ दें। एक कटोरी में 50 से 60 ग्राम बादाम ले लिया, इसे भी भिगो देना है दो घंटे के लिए, फिर इसे छील के खीर में डालना है। अगर टाइम कम है तो उबलते हुए पानी में दो से तीन मिनट मिनट तक बादाम को छोड़ोगे तो भी आसानी से उसे छील पाओगे। डेढ़ लीटर फुल क्रीम दूध ले लिया और अब इसे उबाल लेना है। बस अब दूध उबलने वाला है और चावल जो मैंने भिगो के रखे थे उसका पानी अब मैं गिरा के रेडी कर लेती हूँ दूध में डालने के लिए। पानी अच्छे से गिरा दे, सारा निचोड़ के निकाल दे सारा पानी चावलों में से। चाहे तो छन्नी से छान ले पानी को। दूध भी उबल गया और चावल डाल दिए मैंने, भिगोए हुए चावल जो रखे थे। इसे अच्छे से चला लें, फ्लेम को हाई ही रखना है अभी। ये है date palm jaggery, इसकी निशानी है प्योर होने की कि आप हाथ में लो और ये पिघलने लगे। भीगे हुए बादाम, काजू और किशमिश, ड्राई फ्रूट्स आप अपनी मर्जी से क्वांटिटी डाल सकते हो। हाई फ्लेम पे ही अभी दूध और चावल को उबलने दें। ऐसा करने से कढ़ाई की तले पे दूध लगेगा नहीं। इसे चलाते रहें। बस अब फ्लेम को मीडियम कर देना है। चावल गल चुके हैं और फ्लेम को मीडियम करके अब इसे पकने दें। बादाम अब छील लेती हूँ मैं, तब तक खीर उबल रही है। मीडियम फ्लेम पे अब खीर को गाढ़ा होने के लिए छोड़ देना है, बीच बीच में चलाते हुए।
दूध और ये चावल काफ़ी गाढ़ा हो गया है और एक कप मैंने और हल्का गर्म किया हुआ दूध डाल दिया इसमें। इसे अच्छे से चलाते रहें ताकि ये लगे ना। बहुत गाढ़ी हो चुकी है, बिल्कुल थिक हो गई है ये खीर। अब मैं फ्लेम को ऑफ़ कर दूँगी। इसमें गुड़ डलेगा तो फ्लेम को ऑफ़ करके ही गुड़ डालना है। इसमें डाल दिया 300 ग्राम मैंने खजूर का गुड़, date palm jaggery. ये काजू, किशमिश, बादाम सब अपनी मर्ज़ी से क्वांटिटी आप डाल लो। अगर नट्स ज़्यादा पसंद है तो ज़्यादा डाल दो। फ्लेम ऑफ है, गुड़ डाल दिया है। अब गुड़ डालने के बाद जो है खीर जो गाढ़ी थी बहुत ज़्यादा, वो प्रॉपर इसकी कंसिस्टेंसी हो जाएगी गुड़ के पिघलने के बाद। ये मीठी भी हो जाएगी, टेस्टी भी हो जाएगी और इसकी कंसिस्टेंसी भी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगी। बहुत ही टेस्टी खीर बन के रेडी है। अब बस इसे बोल में निकालें, सर्व करें, थोड़ी सी ठंडी होने दें। ठंडी होने के बाद इसे खाएं। आपको बहुत टेस्टी लगेगी ये खीर। आप सबका बहुत बहुत थैंक यू मेरे वीडियो को देखने के लिए। Bye bye, have a nice day. और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन की जो बेल है उसे भी प्रेस कर दें ताकि मेरी न्यू रेसिपीज़ की आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहे। Have a nice day, bye bye, please subscribe और एंजॉय करें ये Bengal famous payesh. Bye bye, have a nice day.